हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद कर रहा हूं आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका वापस से स्वागत करता हूं JEE पे जी सीरीज में। मैं हूं Arpit Naima from favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो मैंने आपसे पिछली वीडियो में कहा था कि इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो कि अल्कीन से पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है, जिसमें से एक जो है वो आपको हर ऑर्गेनिक Chemistry में कहीं ना कहीं तो लग ही जाएगा, जिसका नाम है मार्कोनिकॉफ रिएक्शन, ठीक है। तो चलो उससे ही स्टार्ट करते हैं। तो जल्दी से पेन कॉपी लेके बैठ जाओ, फिर अपन देखते हैं। देखो अब रूल कहता क्या है? रूल कहता है हमारा कि यहाँ पे the rule states that negative part of abundant, ठीक है, एडिंग मॉलिक्यूल जिसको बोलते हैं, get attach to that carbon atom which possesses less number of carbon atom. अब नेगेटिव कौन सा, पॉजिटिव कौन सा, लिखा तो है नहीं, तो उसको समझना पड़ेगा। ध्यान से देखो, अगर मैं बात कर रहा हूं, चलो मान के चलो एच बी आर की, ठीक है, एच बी आर की या फिर एच सी एल की, कोई भी ले लो, दोनों ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे बोला है कि यहाँ पे कौन बोल रहा है, मार्कोनिकॉफ रूल, जिसको मैं बोलता हूँ यहाँ पे मार्क रूल, ठीक है। मार्क रूल इसे याद रखो यार, अपने लिए तो नाम ही बहुत वैसा हो जाएगा वरना, ठीक है, मार्क रूल, ठीक। अब the rule states that negative part of the addendum, ठीक है, मतलब ये क्या बोल रहा है, addendum adding molecule get attach to that carbon atom which possesses less number of carbon atom. अब इसको हम ऐसे समझेंगे कि अगर ये जो एच बी आर है, ठीक है, इसके अंदर सबसे पॉजिटिव कौन सा होगा? सर हैलोजन तो नेगेटिव होता है, इतना पता है, तो हाइड्रोजन होगा मेरा पॉजिटिव और बी आर होगा मेरा नेगेटिव पार्ट, ठीक है। अगर कोई अल्कीन है आपके पास, अल्कीन इन द सेंस मैं ले लेता हूं C H two double bond C H two, तो ये मेरी पहली मेंबर है, अल्कीन का पहला मेंबर ही है, ठीक है। अगर इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं एच बी आर के साथ, तो अब यहां पर इसका जो नेगेटिव पार्ट है, ये दिख रहा है आपका नेगेटिव पार्ट, वहां पे जाके जुड़ेगा जहां पे less number of carbon atom होंगे। अब इसमें तो सेम है, तो कहीं पे भी कुछ भी जोड़ दो, सिर्फ बॉन्ड को तोड़ना है आपको, तो सी एच यहाँ पे सिंगल, ये single, C H two, C H two, जोड़ना क्या है, यहाँ बी आर जोड़ दो, यहाँ एच जोड़ दो, ठीक है। अगर सिमेट्रिकल है, अगर आपका सिमेट्रिकल है, सेम सेम नंबर है, तो, तो कहीं पे भी जोड़ दो। लेकिन अगर आपको ऐसा फंस जाए, ध्यान से देखो, C H three single C, ठीक है, और यहां पर है एक और सी एच थ्री, लेके चलते हैं, double bond C H two. अब क्या करोगे, अब क्या करोगे, ठीक है, अब एडिशन करा रहा हूं मैं एच बी आर का, ठीक है, यहाँ पर फंस जाते हैं लोग, इसीलिए ये वाला रूल भी आया। अब ये कैसे आया वो भी मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, बस याद रखो, जो नेगेटिव पार्ट है कौन सा, बी आर माइनस, कहां पे जाके जुड़ेगा, जहां पर क्या होंगे, आपके पास less number of carbon atom होंगे, ले, मतलब कि कम सब्स्टिट्यूटेड चाहिए, ठीक है। अब हाइड्रोजन कहां पे जुड़ेगा, पॉजिटिव पार्ट जहां पे जुड़ेगा, जहां पे ज्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन होंगे। अब देखो बी आर कहां पे जुड़ेगा, जहां पर कम नंबर होगा, तो यहां पे आके जोड़ दो, ठीक है। तो ये आप देखो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C H three single C H three, ये बी आर, और यहां पर बचा सिंगल बॉन्ड, ये सी एच थ्री हो गया। अगर H यहां पे जोड़ेगा तो सी एच थ्री हो जाएगा, ये बी आर जोड़ दिया मैंने, ठीक है। तो आपको बस इस तरीके से याद रखना है। अब ये कॉन्सेप्ट आया कैसे होगा वो मैं आपको सिखाता हूं, और जो आपको याद रखना है वो मैं आपको सिखाता हूं, ध्यान से देखना। मैंने एक कंपाउंड लिया था अभी सी एच थ्री सिंगल सी, यहां पर सी एच थ्री लिया था और डबल बॉन्ड मैंने इधर सी एच टू लगा दिया था, राइट, यही लिया था मैंने, सेम ही था। अब सोचो, अब जैसे ही एच बी आर आ रहा है, ठीक है, तो मैं उसको ऐसे लिख रहा हूं एच बी आर, तो एच पॉजिटिव होगा, बी आर माइनस होगा, राइट। अब ध्यान से देखना, यहां पर दो पॉसिबिलिटी हैं, एक तो मैंने आपको अभी बताया, दूसरा भी देख लो कैसे। ये जो मॉलिक्यूल है ऐसा हो सकता है कि जैसे ही जो अल्कीन है, अल्कीन दो तरीके से टूट सकती है। अब अल्कीन कैसे टूट सकती है, एक तो ये जो H प्लस आए, ये वाला जो H प्लस आ रहा है सबसे पहले तो यही जोड़ता है, H प्लस आए और वो इधर आके जुड़ जाए, इधर आके जुड़ जाए, ठीक है। तो देखो क्या बनेगा, ऐसा बनेगा सी एच थ्री स्नैग सिंगल, यहां सी एच थ्री, और क्योंकि इसके पास जुड़ गया तो ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो गया, तो इसके पास तो सी एच थ्री हो गया, लेकिन भैया ये पॉजिटिव हो गया, ये वाला तो पॉजिटिव हो गया। अब इसकी बात करो, ठीक है, अब ये भी तो पॉसिबिलिटी है कि ये यहां पे ना जुड़ के यहां पे जुड़ जाए, तो देखो क्या बनेगा सी एच थ्री, ये आपका सी एच थ्री, और जो हाइड्रोजन आया वो इधर जुड़ गया, तो यहां बन जाएगा सी एच टू, और फिर इसके ऊपर पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। H कहां जुड़ गया, यहां जुड़ गया, ठीक है, और एक H कहां जोड़ा था अभी ऊपर वाले में, ऊपर वाले में इधर जोड़ा था, तो इसको मैं ऐसे H कर देता हूं, यहां टू कर दे रहा हूं, समझ में आया, ठीक है। अब फिर से सुन लो, अल्कीन ने बॉन्ड की शिफ्टिंग कराई, बॉन्ड की शिफ्टिंग करी, हाइड्रोजन का एडिशन कराया। हाइड्रोजन का एडिशन दो टाइप से हो सकता है, जिस जिसके बीच में बॉन्ड है वहीं वहीं तो हो सकता है ना, एक, एक, एक ये कार्बन, एक ये कार्बन, ठीक है। तो जब मैंने इस कार्बन पे एडिशन कराया, किसका, H का, तो यहां पे C प्लस देखने को मिला, ये C प्लस। जब मैंने इस वाले कार्बन पे कराया तो मुझे ये देखने को मिला कि यहां पे C प्लस आ गया। अब C प्लस का मतलब क्या होता है, कार्बोकैटायन। यार बताओ, इतना इजी है। कार्बोकैटायन ये वाला और कार्बोकैटायन ये वाला, जल्दी से बोल दो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी क्या होती है, स्टेबिलिटी ऑर्डर, ठीक है। तो स्टेबिलिटी ऑर्डर, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन क्या होती थी, जल्दी बोलो। वो होती थी सर तीन दो एक, थ्री डिग्री, टू डिग्री और वन डिग्री, यही होता था, ठीक है। तो कौन सा ज्यादा स्टेबल दिख रहा है सर? ये तीन डिग्री दिख रहा है, ये एक डिग्री दिख रहा है, तो कौन सा स्टेबल है भाई? ये स्टेबल है ना। इसीलिए देखो अब जब ब्रोमीन आएगा, ब्रोमीन ही बाहर घूम रहा है, इसको छोड़ मत देना आवारा, ठीक है। अब यहाँ पे जब ब्रोमीन आएगा, बी आर माइनस आया, तो कहाँ पे एडिशन होगा? एक ही जगह तो बची है, यहाँ पे जोड़ दो तो क्या बन जाएगा? देखो ये बन जाएगा C H three single C, यहाँ पर सी एच थ्री है और यहाँ पर सी एच टू है। अब ध्यान से देखो, यहाँ पर एक बी आर जुड़ गया, यहाँ पर आपका हाइड्रोजन जुड़ गया, ठीक है। सेम यहाँ पे भी करके देख लेते हैं, यहाँ बी आर माइनस के साथ जब रिएक्शन हुई तो अब देखो क्या हो रहा है आपका, ये सी एच थ्री हो गया, ये सी, यहाँ पर सी एच थ्री है, सिंगल सी एच टू। देखो यहाँ पे क्या क्या जुड़ा, यहाँ पे जुड़ गया आपका एक एच और यहाँ जुड़ गया बी आर। स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा अच्छी थी? इस वाले की ना, तो मेजर प्रोडक्ट क्या बनेगा? ये वाला बनेगा। अब अगर इसको ध्यान से देखोगे आप, इसको अगर आप ध्यान से देखोगे ये वाले को, तो यहाँ पे हुआ क्या है? अब ये बताओ किसके पास ज्यादा हाइड्रोजन थे, इस वाले कार्बन के पास कि इस वाले कार्बन के पास? सर इसके पास ज्यादा है, ठीक है। तो हाइड्रोजन मतलब पॉजिटिव पार्ट कौन सा, एच बी आर का पॉजिटिव पार्ट कहां पे जुड़ रहा है? देखो जहां पे ज्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। और नेगेटिव पार्ट कहां पे जुड़ रहा है? जहां पे कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। अरे तो यही तो रूल ने बोला है, यही तो रूल बताया था, ठीक है। इसीलिए यहां पर क्या होता है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि जो नेगेटिव पार्ट है, ठीक है, नेगेटिव पार्ट ऑफ किसी भी कंपाउंड, जैसे कि एच बी आर की बात कर रहे हैं तो एच बी आर, ठीक है, कहां पर जाके होगा ऐड, ऐड किधर होगा वो, ऐड टू द कौन सा पार्ट, ज्यादा वाले के कम वाले के पास, ठीक है, add to the less number of, number of hydrogen atom, ठीक है, add to the, add to that carbon that has less number of carbon atom. समझ में आ गया ऐसे। अब पॉजिटिव पार्ट में क्या होगा, देखो positive part, positive part of H B R, जो कि क्या है आपका, ब्रैकेट में लिख लेना आपका एच प्लस, कहां पे जाके ऐड होगा, उस कार्बन पे ऐड होगा जहां पर नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम ज्यादा होंगे, नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम ज्यादा होंगे, ठीक है। इसको मैंने ऐसे भी बोला था, ये मार्क भैया जो हैं, मार्क भैया को अपने दोस्तों के पास जाने में पसंद आता है, ठीक है, जब तक इसके सामने एक चीज और नहीं लग जाएगी, वो आगे पढ़ाऊंगा मैं एंटी मार्क, ठीक है। तो मार्क भैया बोलते हैं कि हाइड्रोजन जहां ज्यादा होगा वहां पर मैं जुड़ूंगा, जहां पर नहीं होगा वहां पे मैं नेगेटिव वाले को जोड़ दूंगा। ऐसे भी समझ सकते हो, नेगेटिविटी वहां पे आती है जहां पे अपने वाले दोस्त कम होते हैं।
पॉजिटिविटी कहाँ पे आती है? जहाँ पे अपने वाले दोस्त ज़्यादा होते हैं, तो हाइड्रोजन जहाँ ज़्यादा वहाँ पॉजिटिविटी। समझ गए? इतने ही बस तो याद रखना है यार, और क्या याद रखना, ठीक है। तो ये था हमारा मार्कोनिकॉफ रूल। अब नेक्स्ट रिएक्शन के ऊपर चलते हैं, बस इसको रूल को हमेशा याद रखना, बार बार बोल रहा हूँ लगेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं अपन। नेक्स्ट हमारा क्या है? Addition of water. Addition of water. एक चीज मुझे बता दो बहुत अच्छे से, अभी मैंने आपको कुछ टाइम पहले ही, एक वीडियो पहले ही आपको एक चीज पढ़ाई थी। अगर मैं अल्कोहल को एच टू एस ओ फोर के अंदर डाल देता हूं तो क्या हो रहा था सर? वो प्रोटोनेट होता था, कार्बोकैटायन बनता था, हम अरेंजमेंट करते थे और फिर वो अल्कीन बना देता था, ठीक है। तो यहां पे क्या बनता था? अल्कोहल से अल्कीन। तो यहां पे क्या हो रहा है? Removal of water. अब मैं कह रहा हूं चलो अल्कीन से तुम वापस ले जाओ अगर ऐसा रिएक्शन होता है तो, ठीक है। तो जब मैं अल्कीन से फिर से अल्कोहल बना लूं तो यहां पे क्या होता है? एडिशन ऑफ वाटर करना पड़ेगा, एडिशन ऑफ वाटर करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब ये जो होता है ना, ये भी उसी रूल के अकॉर्डिंग होता है, मार्कोनिकॉफ रूल। वो मैं आपको समझाऊंगा, आपको समझ में आएगा वो भी, ठीक है। मैकेनिज्म भी देखेंगे हम। अब देखो ये क्या है, बस मैं समझाना चाह रहा हूं। अगर अल्कोहल से अल्कीन बना रहा है तो अल्कीन से भी अल्कोहल बन सकता है बहुत इजीली, कुछ यूं। देखो क्या हो रहा है, Alkenes can be converted to alcohol, it is reverse reaction of dehydration of alcohols to give alkene. Dehydration of alcohol, जल्दी से रिएजेंट का नाम स्पैम कर देना, ठीक है। चलो आप आ जाओ। अल्कोहल, अल्कोहल से मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो अल्कीन बनाना है। अल्कीन बनाओ सबसे पहले तो C H two double bond C H two, ये हो गया। एडिशन ऑफ वाटर करेंगे, एडिशन ऑफ वाटर करो, एच टू ओ कर दिया, ठीक है। अब सुनना अच्छे से, सुनो अच्छे से, सुनो इधर देखो, यहां पे क्या होगा, ये सिमेट्रिकल है, सिमेट्रिकल है तो डायरेक्ट जोड़ दो, ठीक है। बाकी मैकेनिज्म मैं बताता हूं। देखो सिमेट्रिकल है तो डायरेक्ट जोड़ दो, कैसे बन जाएगा, C H two single C H two, एक में लगाओ ओ एच, एक में लगाओ एच, तो ये एच हो गया, ये ओ एच हो गया, क्योंकि हम सभी जानते हैं पॉजिटिव पार्ट होता है H प्लस और नेगेटिव पार्ट होता है ओ एच माइनस, किसके अंदर, वाटर के अंदर। बहुत बढ़िया, चलो अब ये तो बात हो गई सिमेट्रिकल जब था। अब अगर अनसिमेट्रिकल आ गई तो, अनसिमेट्रिकल मतलब क्या होता है, डबल बॉन्ड के उस तरफ भी उतना ही कार्बन हो, डबल बॉन्ड के इस तरफ भी इतने कार्बन ना हो, वो अनसिमेट्रिकल होता है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, अगर मैं बात कर रहा हूं सी एच थ्री सिंगल, फिर से ले लो भाई वाला सी एच थ्री, यहां पर इस बार अपन सी एच टू ले लेते हैं और double bond C H two ले लेते हैं, ठीक है, ऐसा चलेगा, ठीक है, सही है ना। ये एक दो तीन और यहाँ पे एक हाइड्रोजन और आ जाएगा, बस खत्म। यहाँ पे सही है, एक दो तीन और बढ़िया, क्लियर है। अब अगर मुझे इसमें कराना है एडिशन ऑफ वाटर, कहानी थोड़ी पेचीदा है, ध्यान से समझना बस, और ज्यादा कुछ लापन को दिमाग लगाना है नहीं, ठीक है। अब देखो क्या होगा, यहां पे जो अल्कीन है ये बॉन्ड को तोड़ती है, ये बॉन्ड को उस वे में टूटेगी जहां पर आपका कार्बोकैटायन स्टेबल होगा, ठीक है। तो देखो अगर मैंने कुछ ऐसा टूटा, हाइड्रोजन का एडिशन मैंने इस पे करा दिया तो कार्बोकैटायन इधर बन जाएगा, ठीक है। तो ये तो प्राइमरी कार्बोकैटायन हो जाएगा, खुद सोचो करके देख लो, ठीक है। यहाँ पे प्राइमरी हो जाएगा। अगर मैंने इस वाले को तोड़ा और यहां जोड़ दिया तो यहां कार्बोकैटायन बनेगा और वो सेकेंडरी हो जाएगा, तो बढ़िया है, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो बनाओ, यहां पे क्या बन जाएगा आपका, कुछ यूं दिखेगा, देखो सी एच थ्री सी, यहां पर एक एच, यहां पर एक सी एच थ्री, ओके, ये सिंगल, यहां पर बन गया कार्बोकैटायन, ये C H, single C H three. तो यहां पे क्या हुआ, पहले एच प्लस जोड़ा, पहले H प्लस जोड़ा, वो H प्लस कहां से आया सर? देखो भाई कुछ नहीं है, थोड़ी सी एसिडिक मीडियम में रिएक्शन कराना है एच थ्री ओ प्लस में, ठीक है। एच थ्री ओ प्लस में से H प्लस तो पहले आके जुड़ गया इधर, ठीक है। अब बारी है एच टू ओ की। अब एच टू ओ क्या करेगा, यहां से एच टू ओ के पास होते हैं लोन पेयर्स, सबको पता है ये बात तो। लोन पेयर डायरेक्टली आके अटैक करता है किसके ऊपर, इस प्लस के ऊपर, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोफिलिक अटैक। इस ये आपका कौन सा है, न्यूक्लियोफाइल है, इसकी तरह आ रहा है, रिएक्शन कर रहा है। अब देखो क्या बन जाएगा, ये बनेगा आपका कुछ यूं दिखेगा, ये सी एच थ्री सिंगल सी, इसके ऊपर एच और इसके ऊपर सी एच थ्री, यहां पर सी है, एच तो है ही है, ये भी सी एच थ्री। अब देखो क्या जुड़ गया आपका, ऑक्सीजन, यहां हाइड्रोजन और यहां हाइड्रोजन, ये जुड़ गया इसका पॉजिटिव पार्ट, ठीक है, क्लियर है। अब देखो क्या होगा, अब आपका कुछ नहीं होने वाला। यहां से जैसे प्रोटोनेशन में क्या हो रहा था, प्रोटोनेशन के बाद वहां पे H प्लस निकल जाता था, लास्ट में रिलीज हो रहा था, तभी तो H two S O four कम एच टू एस ओ फोर में अपना काम हो गया था। अब उन लोगों को बातें मेरी समझ में आ रही होंगी जिनने पिछली वीडियो देखी होगी डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, H प्लस जो है वो रिलीज हो जाएगा। अब रिलीज क्यों हो रहा है सर? भैया ऑक्सीजन दो ही बॉन्ड बनाता है, तीन थोड़ी ना बनाएगा, ठीक है। तो कैसे बन जाएगा, ध्यान से देखो, आपका स्ट्रक्चर ऐसा बन रहा है, सी एच थ्री सी, इसके ऊपर एच है, मैंने नहीं लिखा ऊपर, ठीक है, ये सी एच थ्री, ओके। अब यहां पर सी एच है, ये ओ एच आके जुड़ गया, और यहां पर आपका सी एच टू था, एक एच मैं ऐसे लिख देता हूं, ध्यान से देखो अब, ठीक है, इसको अलग कलर से लिखूंगा, इसको अलग कलर से, तो ये हो गया ओ एच, और यहां पे आप एक जुड़ा है तो ये हो गया एक एच। तो अब थोड़ा ध्यान से देखो क्या हुआ है सर, ज्यादा हाइड्रोजन कहां थे, इस वाले पे थे, तो देखो एडिशन भी कहां पे हुआ, इस वाले पे हुआ, ठीक है। और ज्यादा कम हाइड्रोजन कहां थे सर, इस कार्बन पे, तो नेगेटिव पार्ट कहां पे जोड़ा, नेगेटिव पार्ट वहां पे जोड़ा जहां पे कम हाइड्रोजन थे। समझ में आ गया? तो ये फॉलो क्या कर रहा है, ये फॉलो फिर से क्या कर रहा है, मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो कर रहा है। तो यहां पे मैं लिखूंगा addition of water follows फॉलोज मार्क भैया का रूल, मार्क रूल, ठीक है। मार्क रूल को ऐसे भी समझ लेना, जो मार्क जुकरबर्ग था ना, वो लोगों को चाह रहा था, ठीक है, कि उसके प्लेटफॉर्म पे आए। कैसे? लाइक माइंडेड लोग, ऐसे लोग, ठीक है। तो जैसा हाइड्रोजन होगा वो अपने जैसा देखेगा, जैसा पॉजिटिव होगा वो अपने जैसा देखेगा। मतलब कि हाइड्रोजन पॉजिटिव है ना, तो ज्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन के ऊपर जाएगा, अगर नेगेटिव होता तो कम नंबर पे जाता। समझ गए? ठीक है, समझ में आ गया। तो ये वाला चीज है। अगर उसने पूछ लिया कि क्या हो रहा है, तो सबसे पहले आप बोलोगे, सबसे पहली प्रोसेस स्टेप में क्या होता है, प्रोटोनेशन, ठीक है। तो स्टेप्स अगर कभी पूछ ले या फिर किसी और कोई और बंदा पूछ ले तो बता देना कि अर्पित सर ने बताया था पहले हो रहा है प्रोटोनेशन। प्रोटोनेशन, प्रोटोनेशन का मतलब क्या होता है, H प्लस का एडिशन टू द अल्कीन, ठीक है। उससे क्या बना सर, कार्बोकैटायन बना। कार्बोकैटायन के बाद क्या हुआ, न्यूक्लियोफिलिक अटैक हुआ। न्यूक्लियोफाइल ने क्या किया, अटैक किया। अटैक करने के बाद फिर से क्या हुआ, H प्लस रिलीज हो गया। थर्ड स्टेप में क्या हुआ, H प्लस जो है वो रिलीज हो गया। रिलीज कहां हो गया होगा, एसिडिक मीडियम में हो रहा है, तो वापस वो एच थ्री ओ प्लस बना लेगा, ठीक है। जैसे ही ये रिलीज होगा तो यहां पे क्या बन जाएगा, जो एच टू ओ प्रेजेंट है वो H प्लस को रख लेगा और वापस बना देगा H three O plus, H three O plus, ठीक है। तो इस स्टेप को मैं मिटा रहा हूं, आप बस समझ लेना कि ऐसा हुआ है। ओके, क्लियर है। अब सब लोग बोलेंगे कि सर वाटर तो हमने एक ही मोल लिया था, अरे पानी डालोगे तो एक मोल सिर्फ थोड़ी जाएगा, बहुत सारा जाएगा ना, बहुत सारे सॉल्वेंट में हो रहा होगा। तो एक, एक आपके वाटर ने H प्लस दिया, प्रोटोनेशन कराया, दूसरे वाटर ने जो H प्लस रिलीज हो रहा है उसको पकड़ के फिर से एच थ्री ओ प्लस बना लिया। समझ गए? ठीक है। तो ये होती है आपकी कौन सी प्रोसेस, एडिशन ऑफ वाटर। कभी भी आ जाए मार्कोनिकॉफ रूल लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर है, समझ में आ गया? चलो अपन थोड़ा और आगे चलते हैं। चलो अब दो तीन क्वेश्चन चाहो तो वो करके देख लो, अपन प्रैक्टिस भी कर लेते हैं। चलो इसका बताना जल्दी से, C H three single C H double C H single C H three, ठीक है। और इसका बता दो, ये आपका एक ऐसा प्रेजेंट है और यहां आपका डबल बॉन्ड है, आपको एडिशन कराना है एच टू ओ का, ठीक है, वाटर का एडिशन कराना ये मान लो, ठीक है। यहाँ पे मैं एक और सी एच थ्री लगा देता हूँ तो और ईजी पड़ेगा। चलो एक और अपन देख लेते हैं, ऐसा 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 प्रेजेंट है, यहां पर है, इसका एडिशन कराना है एच टू ओ का। चलो जल्दी जल्दी से सॉल्व करके देखते हैं क्या होगा। आपको हर के एरो के ऊपर लिख लो M rule, M rule, M rule, तो ये क्या हो जाएगा, M mark rule, mark rule. अब तो आपको समझ में आ जाना चाहिए क्या होने वाला है, मार्क रूल और फिर से एम रूल।
अमूल नहीं है ना, एम रूल है। चलो आगे आओ। अब क्या करना है आपको, एडिशन ऑफ वाटर करना है। सर ये वाली जो अल्कीन है ये सिमेट्रिकल है, कहीं पे भी कुछ भी जोड़ दो तो ये बन जाएगा आपके पास C H three single C H single C H single C H three, यहां पर बन गया एच, यहां पर बन गया ओ एच। ओके सर क्यों? क्योंकि सिमेट्रिकल था। बढ़िया, चलो अब आगे चलते हैं। अब इसकी बात करो, इधर आ जाओ, इधर इधर इधर, एच टू ओ है, नेगेटिव पार्ट कहां पे जाएगा? जहां पे कम नंबर ऑफ कार्बन होंगे या फिर कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन होंगे, ठीक है। चलो अब इसकी बात करते हैं। सर इस वाले कार्बन की मैं बात करूं तो इसके पास कोई भी हाइड्रोजन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि एक इससे इन्वॉल्व हो रहा है बॉन्डिंग में, एक वैलेंसी, दो वैलेंसी और दो डबल बॉन्ड है तो चार वैलेंसी, तो हाइड्रोजन तो है ही नहीं। इसकी मैं अगर मैं बात कर रहा हूं सर तो इसके पास कम से कम एक हाइड्रोजन तो है ही है, एक हाइड्रोजन तो है। और अगर नंबर ऑफ एक हाइड्रोजन भी ज्यादा है ना तो जो हाइड्रोजन आपसे यहां से आ रहा है कहाँ कहाँ पे जाएगा? अपने दोस्तों के पास जाएगा। कैसा बनेगा? देखो ऐसा बन जाएगा। ये रहा आपका एक पेंटेन, ये बना, बॉन्ड टूट गया, डबल बॉन्ड मत लगा देना आप, तो ये बन जाएगा आपके पास OH, और यहां पर एक H है, दिखाना हो दिखाओ वरना मत दिखाओ, हाइड्रोजन दिखाना जरूरी नहीं होता बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर में। ओके, इसकी बात करते हैं, ये तो डायरेक्ट दिख रहा है यार, ये तो कर सकते हैं अपन। देखो ये कैसा है, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। कम हाइड्रोजन कहाँ होंगे सर? यहां पे होंगे, डायरेक्ट दिख रहा है हमें, तो OH लगाओ इधर और आगे बढ़ जाओ, खत्म, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब नेमिंग कर देना यार, इसकी नेमिंग तो कर सकते हो, देखो एक दो तीन चार, तो ये आपका दिख रहा है। यहाँ पे आपका ये क्या दिख रहा है? साइक्लोपेंटेन दिख रहा है, नाम नेमिंग कर सकते हैं। और ये तो बहुत ईजी है, क्लियर है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, ऐसे, अ, क्वेश्चंस को अप्रोच करना है, बिल्कुल दिमाग मत लगाना, एक मिनट से कम के अंदर ये वाली चीजें सॉल्व हो जानी चाहिए, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, और वैसे भी अगर पूछेगा तो कन्वर्जन में पूछेगा। चलो नेक्स्ट बात करते हैं addition of sulphuric acid. Sulphuric acid की बात है, कैसा दिखता है आप सभी को मेरे ख्याल से इतना तो पता होगा, H two S O four. Okay, क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं? अगर आप कहो तो लिखूंगा, वरना नहीं लिखूंगा। देखो यहां पे ऐसा लिख सकता हूं क्या, ओ एच, या फिर ऐसे लिख लो इसको, थोड़ा सा और बॉन्ड को फैला लेते हैं अपन। देखो ऐसा, ऑक्सीजन हाइड्रोजन, यहां पर बाकी का क्या बच गया, देखो एक हाइड्रोजन हो गया, एक ऑक्सीजन हो गया, कितने बच गए, एक हाइड्रोजन हो गया, एक ऑक्सीजन हो गया, बाकी का आपका S O three H, S O three H, वरना एच एस ओ थ्री जैसे लिखना लिख लो, ठीक है। तो एक दो, ये चार हाइड्रोजन और एक सल्फर हो गया एच टू एस ओ फोर, ऐसे लिख सकता हूं ना। अब ध्यान से देखना क्या होगा, देखो क्या लिखा है, alkene react with concentrated H two S O four, वही sulphuric acid, to give alkyl hydrogen sulphide which then in turns is hydrolyse to give the alcohol. क्या होगा, वापस से हाइड्रोलाइज हो जाएगा, क्या मिलेगा आपको, अल्कोहल मिलेगा। बहुत बढ़िया है, क्या दिक्कत है, ठीक है। अब करते हैं, आ जाओ।
देखो करना क्या है आपको, ये कैसे दिखेगा और ये ब-, क्या रूल फॉलो करेगा आपको पता है मेरे ख्याल से। तो देखो अगर मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं ऐसा, सी डबल बॉन्ड सी, यहां पर सी एच थ्री ले लो, यहां पर एक एच ले लो और ये दोनों के दोनों सी एच थ्री ले लो, एग्जाम्पल ले रहे हैं अपन, ठीक है। ये सी एच थ्री और यहां पे एक सी एच थ्री, ओके समझ गए। अब क्या होता है, यहां पर जो आपको दिख रहा है ये वाला जो हाइड्रोजन है ये रिलीज करता है। ये जैसे ही रिलीज करेगा एडिशन कराएगा किसके ऊपर, अल्कीन के ऊपर। अब बॉन्ड कुछ यूं तरीके से टूटेगा जहां पे कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल हो जाए, जैसे अपन ने पहले देखा था, ठीक है। तो अब देखो ये वाला जो H प्लस है वो आ रहा है, H प्लस जैसे ही आया क्या छोड़ के आ गया, H S O three minus. अरे जब प्लस निकल गया तो बचा क्या, नेगेटिव ही बचा ना, ऐसे भी समझ सकते हो। ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है कि हाइड्रोजन है? सर ऑक्सीजन है तो नेगेटिव कौन संभालेगा, इलेक्ट्रोनेगेटिव समझा लेगा कौन, ऑक्सीजन, ठीक है। तो इसके ऊपर नेगेटिव आ गया, ठीक। चलो अब देखो बनाओ, यहाँ पे क्या बनेगा, सी एच थ्री, बॉन्ड तो टूट गया, बॉन्ड तो टूट गया, डबल बॉन्ड, क्या बचा, सिंगल बॉन्ड बचा, यहां पर एक कार्बन और इसके ऊपर सी एच थ्री है, यहां पर एक हाइड्रोजन आ चुका है। अब हाइड्रोजन कहां पे ऐड होगा, इस वाले पे कि इस वाले पे? अगर इस पे ऐड किया तो कार्बोकैटायन इधर बनेगा तो सेकेंडरी बना, अगर इस पे ऐड किया तो टर्शियरी बनेगा, तो कहां ऐड करूं बताओ सर, इस पे कर दो, ठीक है। तो यहां पर मैंने क्या किया, यहां पर हाइड्रोजन का एडिशन कर दिया और बच गया आपका इधर सी एच थ्री और बना यहां पर ये पॉजिटिव। सही है, यहां तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो अब आपका बचा कुचा पार्ट आएगा, कौन बच गया है आपका, भाई ये सल्फेट बचा, ये इधर H S O three minus, ये आएगा इसके ऊपर अटैक करेगा, देखो कैसे बनेगा, फिर बनेगा यहां से आया H S O three minus, ये आएगा, ये बनाएगा आपका सी एच थ्री सिंगल कार्बन, ठीक है, इसके ऊपर सी एच थ्री, ठीक है, फिर से सिंगल कार्बन के ऊपर सी एच थ्री आया, एक हाइड्रोजन पहले से था, दूसरा हाइड्रोजन हम लेके आए, ये हाइड्रोजन, और यहां पे क्या जुड़ गया आपका O H S O three, H S O three जुड़ गया, ठीक है। अब करना क्या है, कुछ नहीं करना। देखो ये जो जुड़ चुका है ना, इसका करा दो आप हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोलाइसिस किसकी मदद से करते हैं अपन, हाइड्रो मतलब हाइड्रोलाइज, ये वाला देखो हाइड्रो हाइड्रोलाइज, ठीक है। मतलब क्या होता है, यहाँ पे आपको वाटर ऐड करना है, वाटर ऐड करते ही जैसे ही इसके पास क्या आएगा, एक OH माइनस है, ध्यान से सुनना, ये OH माइनस है, इसको कहता है कि तू भाग, ध्यान से सुनना, देखो एक मैकेनिज्म आ रही है, ये इसको कहता है कि तुम भागो, मुझे ही बैठना है। तो यहां पे क्या हो रहा है, सब्स्टिट्यूशन हो रही है। देखो यहां पे क्या हो रहा है, अगर मैं बात करूं ए कार्बन से जुड़ा हुआ है, ऐसा, और बी आ रहा है, ठीक है, बी आ रहा है लोन पेयर्स के साथ। तो ये कह रहा है अगर कि भाई मैं बैठूँगा तू निकल, मैं बैठूँगा तू निकल, तो इसका मतलब क्या है, ये क्या कह रहा है, सब्स्टिट्यूट कर रहा है, सब्स्टिट्यूट कर रहा है। तो इसको क्या बोलते हैं, ऐसे मैकेनिज्म को बोलते हैं एस एन वन रिएक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो ओ एच माइनस आ रहा है, ठीक है, ये कहता है कि भाई तुम ना एक काम करो, मुझे यहाँ बैठना है, तुम निकल जाओ। तो ये हो रही है एस एन वन रिएक्शन, ठीक है, एस एन वन रिएक्शन। चलो अब क्या होगा, ये डायरेक्ट इसके आगे जुड़ जाएगा, तो ये बन गया ओ एच, कार्बन से ये जुड़ा हुआ है, यहाँ पर एक हाइड्रोजन अपन ने ऐड करके रखा है, तो बस अपन बाकी का लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये बन गया आपके पास सी एच थ्री, ये सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पर जुड़ा हुआ एक कार्बन, तो ये एक हाइड्रोजन, ये एक हाइड्रोजन और ये आपका सी एच थ्री। समझ गए, समझ गए, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे देखो क्या हुआ है, नेगेटिव पार्ट कहाँ पे आके जुड़ा, नेगेटिव पार्ट कहाँ पे आके जुड़ा, देखो जहाँ पर क्या थे, नंबर ऑफ हाइड्रोजन थे ही नहीं, थे ही नहीं, तो क्या फॉलो कर रहा है ये, मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो ये भी फॉलो करता है मार्क रूल। अब देखो ये सारी की सारी जो मैं आपको बता रहा हूं ये तो मैकेनिज्म है, ठीक है। वैसे जैसे कि मैंने ये बताया, जैसे कि मैंने पीछे बताया था, इसके पीछे बताया था ये वाला, ये सब मैकेनिज्म है। आपको ये फॉलो क्या करना है, सिर्फ मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो करना है। आपको याद क्या रखना है, सिर्फ मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो करना है। शॉर्टकट से चलेंगे हम, लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि लंबा है रास्ता, लेकिन हमें छोटा है ना, छोटा वाला है ना हमारे पास, शॉर्टकट है ना हमारे पास, कि क्या है, मार्कोनिकॉफ रूल, ठीक है, इससे ही चलेंगे हम हमेशा। क्लियर हो गया, ठीक है। अब कोई अगर एग्जांपल देखना चाहो तो वो भी देख सकते हो आप, अगर चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हैं हम, C H three single C H, यहां पर डबल बॉन्ड लगा दो, ये सी एच टू कर दो, यहां कुछ नहीं है। अब बताओ क्या बनेगा आपका, यही कराना है आपको सल्फ्यूरिक एसिड, तो क्या बनेगा खुद सोचो, थोड़ा सा सोचो, थोड़ा सा। अगर कार्बोकैटायन इधर बना, ठीक है, कार्बोकैटायन इधर बना तो नेगेटिव पार्ट यहाँ जुड़ेगा। नेगेटिव पार्ट कौन सा है इसका, H S O three minus है, लेकिन उसको भगा दिया जा रहा है वो एच टू ओ की मदद से, ठीक है। तो नेगेटिव पार्ट आपका क्या बचा, ओ एच ही बचा, और यहाँ पे एच प्लस, तो यहाँ पे आप लगा देना ओ एच, खत्म, बचा ही क्या है आपको, सिर्फ मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो करना है, एडिशन ऑफ आपको वाटर ही कराना है, ठीक है। तो करा दो C H three C H single C H two, बस यहाँ पे एच वहां पे ओ एच, खत्म। लगाओ, यहाँ पर आपका एच, यहाँ पर आपका ओ एच, खत्म, आ गया आंसर, बन गए।
ठीक है, तो याद रखना जब भी सल्फ्यूरिक एसिड का आपको क्या कराना है, आपको एडिशन कराना है, किसके ऊपर, अल्कीन के ऊपर। सबसे पहले होता है प्रोटोनेशन, सबसे पहले होगा प्रोटोनेशन, ठीक है। फिर होती है एस एन वन रिएक्शन, जिसमें से क्या होता है, जो वाटर है वो ओ एच को बैठा देता है और सामने वाले को भगा देता है, ठीक है। तो दो स्टेप में आपकी रिएक्शन हो रही है बहुत तेजी से। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ये था एडिशन ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड। फिर अपन और आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका Oxymercuration De-mercuration, ठीक है। इसमें आपको नाम ही बहुत बड़ा है, बस सिर्फ नाम बड़ा है, बाकी सब छोटा है। ध्यान से देखना, यहां पर अगर मैं बात कर रहा हूं तो इसमें होता है एक रिएजेंट, जिसको ना भूलिए कभी। रिएजेंट, इनकी प्रेजेंस में ये होती है रिएक्शन, कौन सा, H G O A C twice, ऐसा दिखता है H G O A C twice, ठीक है। ए सी क्या है हमारा, ए सी है एसीटेट, तो मैं इसको बोल सकता हूं मर्क्यूरिक ऑक्सी एसीटेट बोल सकते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं, एसीटेट बोलना बस इसको, ठीक है। तो कैसा बनेगा, मर्क्यूरिक एसीटेट की प्रेजेंस में ये होगा, और पहले में तो ये डलता है, दूसरे में आपका डलता है N A B H four. N A B H four का अब तक तो आपको काम पता चल गया होगा कि ये क्या कराएगा, रिडक्शन कराएगा, ये कराता है आपका रिडक्शन। बस इतना याद रखो, बाकी अपन मैं समझा दूंगा आपको सब। देखो क्या होगा, अल्कीन की बात करते हैं, कोई भी अल्कीन उठा लो, तो सबसे पहले मैं यही दिखा लेता हूं। देखो ये सी एच थ्री, यहां पर C H three, double bond C, यहां पर एक एच और यहां पर एक और सी एच थ्री ले लो, चलो सी एच थ्री, ठीक है। ऐसा क्या होगा, जैसे ही आपको एच जी ओ ए सी दिख जाए, अब ये बनता कैसे है, सबसे पहले तो इसको समझ लो कि क्या रिएक्ट करेगा, कौन सा पार्ट रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो देखो एच जी ऐसे दिखता है, एच जी, ठीक है, यहां पर oxygen C double bond O और यहां पर एक ओ एच, ठीक है। यहां पर क्या होगा, देखो यहां पर भी देखेगा C H G C double bond O और यहां पर एक आर प्रेजेंट होगा, ऐसे बोल सकते हैं ना इसको, एसीटेट ही तो है वो और क्या ही है, ठीक है। यहां पर आपका क्या प्रेजेंट है, एक आर ऐसा प्रेजेंट है। अब यहां पर बात क्यों यूं होती है कि क्योंकि ये ऑक्सीजन जो होता है एच जी से काफी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है यार, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो ये वाला ऑक्सीजन कहता है कि भैया मुझे तुम्हारे साथ संबंध नहीं रखना है, मुझे तुम्हारे साथ कोई रिलेशन नहीं रखना है, एक काम करो मेरा इलेक्ट्रॉन मुझे वापस करो। तो ये क्या बन जाता है फिर, जैसे ही ये कहता है ऐसा, तो यहाँ पर मर्क्यूरी कहता है कि मेरे पास चारा ही क्या बचा, कुछ नहीं बता। तो ये बन जाता है R C double bond O, यहां पर ओ और एक एच जी, ठीक है। ये बन गया प्लस, क्यों, क्योंकि उसका इलेक्ट्रॉन लेके भाग गया वो, और यहां पर क्या बन गया आपका एसिटिक। तो ये oxygen C double bond O और ये एक आर, ये तो जैसे कहते हैं ऐसा ही है, ठीक है। तो यहां पर जो रिएक्शन करता है वो इतना पार्ट करता है, ये वाला पार्ट जो है वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, जिसको अपन क्या बोल सकते हैं, H G ओ ए सी, बस ऐसा एसीटेट है ये, ठीक है, एसीटेट है, एसी मतलब एसीटेट, क्लियर है। अब ये वाला रिएक्शन करेगा और क्या ही करेगा, और जिसमें से एच जी क्या है, इसका पॉजिटिव पार्ट है, ये वाला आपका पॉजिटिव पार्ट है, बाकी का ओ ए सी तो आप सभी जानते हो, यहाँ पे देख लिया आपने, क्लियर है। अब देखो कैसी रिएक्शन होगी, जैसे ही यहाँ पे आता है आपका H G plus O A C, तो ये जो आपको इन दिख रही है इसे आती बड़ी दया, ये कहते हैं कि मैं इससे बॉन्डिंग करना चाहता हूं, तो कैसा बनता है, सी एच थ्री, यहां पर सी, यहां पर एक और सी एच थ्री, जैसे का तैसा आपको दिख रहा है, ये सिंगल बॉन्ड बचा, यहां पर बचेगा सी एच और ये सी एच थ्री, ठीक है। ये करते हैं एच जी के साथ बॉन्डिंग, एच जी के साथ जैसे ही बॉन्डिंग करते तो क्या दिखता है, देखो आपको कुछ ऐसा दिखता है, ये है आपका एच जी, ये आपका एच जी जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, और ओ ए सी, ओ ए सी, क्लियर है, एच जी ओ ए सी, समझ में आ गया। तो ये क्या बनती है आपकी थ्री मेंबर्ड साइक्लिक रिंग, जिसको मर्क्यूरियम रिंग बोल सकते हो, ठीक है। तीन मेंबर्ड बन रही है, याद रखना, कितने मेंबर, एक दो तीन मिलके बना रहे हैं ना, इसीलिए ये तीन मेंबर रिंग बन रही है, क्लियर है, समझ में आ गया। अब देखो क्या होगा, अब बताओ चीजें कौन तोड़ता है, वाटर ही तो आता है तोड़ने, ठीक है। तो क्या होगा, यहां पे आपके आते हैं एच टू ओ दादा, जिसमें से ऑक्सीजन के पास फिर से क्या है, ऑक्सीजन के पास है लोन पेयर, और लोन पेयर कहता है कि मैं आऊंगा, मुझे बॉन्डिंग के क्या करना है, मुझे तोड़ना है चीजों को, ठीक है, मैं सबको तहस नहस कर दूंगा। तो देखो अब किस पे आके अटैक करेगा वो, जैसे ही वो आता है वो इसके ऊपर आके अटैक करता है, इसके ऊपर आके अटैक करता है। क्यों कर रहा है इधर अटैक, क्योंकि अगर यहाँ पॉजिटिव बनेगा ना तो नेगेटिव ये झेल लेगा काफी अच्छे से, ठीक है। तो जैसे ही ये अटैक करेगा कैसा बनेगा, देखो सी एच थ्री कार्बन, ठीक है, इसके ऊपर आ गया एक सी एच थ्री, जैसे का तैसा ही है ये, और ये ओ एच टू, बस मैंने ओ एच टू को थोड़ा ओपन लिख करके लिखा हुआ है, ठीक है। और यहां पर क्या बना देखो, सिंगल बॉन्ड सी, यहां पर एक एच है और ये सी एच थ्री जैसे का तैसा है, ठीक है। जो जुड़ा हुआ है वो क्या है अपना, ये वाला जो बॉन्ड है अभी भी बचा हुआ है, इसका नाम है H G O A C, H G O A C, ये दिख रहा है, ठीक है। और अब किसने करा है, यहां पर एक एच जुड़ा है, ये ओ एच जुड़ा है, समझ में आ गया। जैसे ही जुड़ता है तो ऑक्सीजन का पहला काम क्या है कि वो अपने आप को स्टेबल करता है। स्टेबल कैसे करता है, यहां से वो H प्लस को रिलीज कर देगा बाहर, H प्लस रिलीज हो गया। और अब अगर अपन डालते हैं N A B H four, तो N A B H four इस पूरे के पूरे कंपाउंड को क्या कर देता है, रिड्यूस कर देता है, और यहां पे लगा देगा सिर्फ आपका एक H। तो ये बन जाएगा आपके पास कुछ यूं, सी एच थ्री कार्बन के ऊपर ओ एच आके जुड़ चुका है, अलग कलर से लिख दूंगा मैं अभी, ये C H three single bond C के ऊपर एक एच है, यहां पर C H three, N A B H four ने इसको रिड्यूस करके क्या बना दिया, एच बना दिया बस, और ये एक ओ एच।
तो आप एक चीज देख पा रहे हो कि जहाँ पर जिस कार्बन के ऊपर हाइड्रोजन था, दिख रहा है, जिस कार्बन के ऊपर हाइड्रोजन था वहीं पे आके एक हाइड्रोजन ऐड हो गया। जिस कार्बन के ऊपर बिल्कुल हाइड्रोजन नहीं थे उसके ऊपर OH आके ऐड हो गया। तो क्या हुआ रहा है बताओ यार, वही तो बात हो गई ना, जहाँ पर ज्यादा पॉजिटिव पार्ट है वहीं पे हाइड्रोजन मतलब पॉजिटिव चीज ऐड हो रही है, जहाँ पर ज्यादा हाइड्रोजन है वहीं पे पॉजिटिव ऐड हो रहा है, जहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है वहाँ पे नेगेटिव पार्ट ऐड हो रहा है। तो ये भी क्या है मेरा, ये भी है मेरा मार्क रूल। ये भी क्या फॉलो करता है, Markovnikov's rule. समझ गए? इससे ज्यादा और बढ़िया क्या ही होगा, समझ में आ गया ना सारा का सारा। तो अब किस किस की प्रेजेंस में हो रहा है सर? पहले तो ये ऐड हुआ जिसमें से H G O A C whole twice पूरा ऐड नहीं होता है, सिर्फ एक ही कंपाउंड होता है, एच जी ओ ए सी अकेला, ठीक है, एच जी प्लस अकेला रह जाता है, एच जी प्लस अकेला रह गया, ठीक है, वो ऐड हुआ, उसको ऐड हो गया। अब उसको हटाए हुए कैसे? रिडक्शन करके। रिडक्शन कौन करेगा? हमारा प्यारा साथी N A B H four, ठीक है, सोडियम बोरिन हाइड्राइड, ठीक है, जिस यही बोलते हैं ना इसको, ठीक है, तो इसको ऐसे याद रख लेना। क्लियर है? फिर से तोड़ने फोड़ने का काम कौन कर रहा है हमारा? रिंग को कौन खोलता है हमेशा? वाटर खोल रहा है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे, बढ़िया ना, एकदम बढ़िया। चलो अब इसके कुछ पॉइंट हैं, वो चाहो तो वो लिख लो। तो ये वाले पॉइंट है सारे के सारे। क्या हो रहा है? Oxymercuration is a electrophilic attack, electrophilic attack ही है, ठीक है, of these species on a double bond giving a three membered ring. अब आप बोलोगे कि इलेक्ट्रोफाइल क्या है, इलेक्ट्रोफाइल कौन सा आया यार? जिसके ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज है वो इलेक्ट्रोफाइल हो गया। पॉजिटिव चार्ज किसके पास था? एच जी प्लस के पास था ना, ठीक है। तो ये क्या हो गया? इलेक्ट्रोफाइल अटैक है किसके ऊपर? डबल बॉन्ड के ऊपर। बहुत बढ़िया, डबल बॉन्ड के ऊपर अटैक हुआ। अब क्या बना? तीन मेंबर रिंग बनी थी। कौन सी रिंग बनी थी आपकी? मर्क्यूरियम रिंग, यही बोला था मैंने। देखो ये कौन सी है? मर्क्यूरिनियम रिंग, ठीक है। जिसके ऊपर पॉजिटिव है, जिस रिंग के ऊपर पॉजिटिव है उसको अपन नियम नियम लगा देते हैं, एल्यूमिनियम, प्लेटिनियम, ऐसे ऐसे, ठीक है, वही सब चीजें होती है। चलो जैसे कि आपका ड्यूटेरियम, वो नियम आता है, नियम, ड्यूटेरियम नहीं, नियम आता है, ठीक है, समझ गए। चलो आगे चलते हैं। अब when water is present the nucleophilic oxygen will open the mercurium ring, ठीक है। क्या हो रहा था? तोड़ने फोड़ने का काम कौन करेगा? वाटर करेगा। वाटर के पास है लोन पेयर, लोन पेयर क्या करता है? न्यूक्लियोफिलिक अटैक करता है। यहाँ पे देखो ये लिखा हुआ है, ठीक है। चलो and generate the organo mercurium alcohol. क्या जनरेट कर रहा है? एक अल्कोहल जनरेट कर रहा है तोड़ने के बाद। क्लियर है? तो डीमर्क्यूरेशन, सबसे पहले तो मर्क्यूरेशन हो गया, अब डीमर्क्यूरेशन हटाना भी है ना मर्क्यूरी को, तो demercuration is the removal of mercury containing species which is achieved by the reaction of sodium borohydride, a powerful reducing agent which replaces the mercury species with the hydrogen atom and give the desired alcohol.
समझ गए? क्या मिलता है आपको? एक डिजायर्ड अल्कोहल मिलता है, जो मैंने आपको बताया। आपको इतना बड़ा याद रखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, सिर्फ एक चीज याद रख लेना, सिर्फ एक चीज। अगर कभी क्वेश्चन आ जाए Oxymercuration De-mercuration में कितने मेंबर रिंग बनती है, तो तीन मेंबर रिंग बनती है। क्या है उसमें, रिंग का नाम क्या है आपका, कौन सा बनता है? मर्क्यूरियनियम आयन बनता है, ठीक है, मर्क्यूनियम आयन बनता है, ऐसे याद रख लेना। चलो अब आपका उसने बोला रिएक्शन क्या होती है, तो रिएक्शन में तो सिर्फ आपको एडिशन ऑफ वाटर कराना है मार्कोनिकॉफ रूल से, ठीक है। तो याद रखना यहां पर क्या हो रहा है, कोई खास चीज नहीं हो रही है, एडिशन ऑफ वाटर ही हो रहा है, एडिशन ऑफ एच टू ओ हो रहा है, किसकी मदद से? मार्क भैया के रूल से, मार्क भैया के रूल से हो रहा है, समझ गए? ठीक है, इससे ज्यादा समझने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ज्यादा दिमाग लगाओगे कंफ्यूज जाओगे, इसलिए अपन को इतना करना है, फिर आगे चलना। चलें आगे, चलो देखते हैं। अब आता है आपका एकदम अलग रूल जिसका नाम है एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, ठीक है। देखो क्या लिखा है, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। अब इसमें क्या होगा, इसमें उल्टा काम होगा। देखो मैंने आपको बताया था जब तक मार्क भैया की चलती थी, जब तक मार्क भैया की चलती थी तो आप जो हाइड्रोजन है अपने दोस्तों के पास जा सकता था, अपने दोस्तों के पास जा सकता था, ठीक है। और नेगेटिव पार्ट को कहां भेज देता था, जहां पर ज्यादा नेगेटिविटी है, मतलब नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम है। लेकिन अब आंटी जी आ गई, ठीक है, आंटी जी ने कहा कि ऐसे नहीं होगा बेटा, तुम पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो जैसे ही आंटी जी आई तो उनने कहा हाइड्रोजन अब तेरा अपने दोस्तों के पास जाना बंद, मतलब अब तुम कहां जाओगे, जहां पे कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन होंगे, ठीक है। और तू नेगेटिविटी कहां पे जाएगी, तेरे को जरूरत है दोस्तों के पास जाने की, मतलब तुम वहां पे जाओगे जहां ज्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम होंगे। समझ गए? अब इससे ज्यादा इतने में ही समझ में आ गया होगा। अब यहां पे याद रखना ये किसकी रिएजेंट की प्रेजेंस में होता है, कब समझोगे? रिएजेंट क्या होता है, सब में एच बी आर ही ऐड होते हैं, दोनों में H B R S C L हो सकता है, लेकिन फर्क कहां पे समझोगे, अगर कहीं पर लिख दिया परऑक्साइड, परऑक्साइड की प्रेजेंस है, ठीक है, एच टू ओ टू की प्रेजेंस है, परऑक्साइड की प्रेजेंस है, या फिर आपका बेंजोइल परऑक्साइड, मतलब कहीं पर भी ले दे के अगर आपको परऑक्साइड दिख जाए तब आप क्या लगाओगे, मार्कोनिकॉफ रूल नहीं लगाओगे, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगाओगे। समझ में आ गया? ठीक है, इसके रूल के कई नाम हैं, एक तो इसको एंटी मार्कोनिकॉफ रूल खुद बोलते हैं, खराश इफेक्ट भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप जैसे चाहो वैसे याद रख सकते हो, ठीक है, समझ में आ गया। अब कैसे करेंगे इसकी रिएक्शंस मैं आपको समझाता हूं। पहले मैकेनिज्म समझना है, समझ लो, वो समझ लो। देखो अब अगर मैं मैकेनिज्म की बात करूं तो वो चालू होती है कुछ यूं अगर मैं बात कर रहा हूं बेंजाइल की, ठीक है, B six H six C five C double bond oxygen, यहां पर ऑक्सीजन परऑक्साइड है ना, तो परऑक्साइड लिंकेज भी तो लानी पड़ेगी, ये oxygen C double bond O और यहां पर सी एच थ्री, ऐसा होता है ये, ठीक है। अब यहां पर होता है होमोलाइसिस फिजन। होमोलाइसिस मतलब कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन जाएगा, कौन सा टूटेगा, परऑक्साइड लिंकेज थोड़ी सी कमजोर होती है, जैसे ही ये बॉन्ड टूटेगा, जैसे ही ये बॉन्ड टूटा तो क्या बनेगा, ध्यान से देखना। तो आप जैसे ही बॉन्ड टूटेगा तो होमोलाइसिस का मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आएगा, तो मैं बोल सकता हूं दो मोल बन रहा है, ठीक है। यहां पे क्या बन रहा है, two mole of C six H five C double bond O और इसके ऊपर रेडिकल, ठीक है, इसके ऊपर रेडिकल। अब ये जो रेडिकल बन गई ना, रेडिकल है फ्री रेडिकल, और एक बार फ्री रेडिकल बन गई फिर पीछे नहीं छोड़ सकते तुम, तो ये फ्री रेडिकल बन गया। तो अब ये कहता है कि मुझे बहुत अच्छा मौका मिल रहा है, एक काम करो मैं यहां से कार्बन डाइऑक्साइड निकल के बाहर निकल जाता हूं, इसका इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाएगा, ठीक है। तो क्या बन गई, यहां से आपको देखने को मिलेगा कि सी सिक्स एच फाइव, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन एक लेके निकल गया इसको देके, तो यहां पर क्या बन जाएगा, फ्री रेडिकल। फ्री रेडिकल जैसे ही बन जाएगा, यहां पे सी ओ टू बाहर हो गया, सी ओ टू बाहर हुआ इसलिए क्या बन गया, फ्री रेडिकल बन गई। समझ में आ गया ना इतना? चलो अब अपन आगे चलते हैं। अब रिएक्शन करने कौन आ रहा है, रिएक्शन करने आएगा आपका एच बी आर, ठीक है। तो एच बी आर से ये फ्री रेडिकल कहेगी कि मुझे सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, क्या तुम्हारा इलेक्ट्रॉन मिलेगा मुझे? तो ये कहेगा कि आओ भैया आ जाओ ले लो, और क्या क्या चाहिए अब। तो यहां बन जाएगा सी सिक्स एच, कितने थे, पांच थे, कितने हो गए, छह हो गए। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन खुद जाके जुड़ गया। अब एक याद रखना, एक बार फ्री रेडिकल बन गई तो वो फैला देगी, कोविड जैसी है वो, अगर एक को हो गया अगर उसके सामने दूसरा बैठा है तो उसको भी हो जाएगा, समझ गए? तो ऐसा है। तो जैसे ही फ्री रेडिकल हो गई, अब जैसे ही ये हाइड्रोजन निकला फ्री रेडिकल यहां दे गया, तो बी आर के पास आ गई फ्री रेडिकल। तो अब ये जो आपको फ्री रेडिकल बी आर माइनस दिख रहा है, ठीक है, ये क्या करता है, ये रिएक्शन करता है, ये क्या करता है, रिएक्शन करता है, यही रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। अब सर कैसे पता कि जो बी आर फ्री रेडिकल है यही मार्कोनिकॉफ रूल करा रहा था? अरे परऑक्साइड ने ही तो बनाया है ना इसको, इसीलिए मैंने बोला कि ये आपका क्या बना रहा है, यही तो आपका एंटी मार्कोनिकॉफ रूल देगा। समझ में आ गया? चलो अब रिएक्शन की बात करते हैं। रिएक्शन देखो कैसे होगी। अगर मैं ले लेता हूं आपका ऐसा C H three C C H three double bond C H two. आप देखो रिएक्शन दो टाइप से करा सकते हो, फिर से कौन सा स्टेबल होगा आप बता देना।
एक रिएक्शन ऐसी हो सकती है कि फ्री रेडिकल यहाँ बना दूँ मैं, C H three single C, यहाँ सी एच थ्री है, ये आपका है सी एच टू, ठीक है। फ्री रेडिकल मैंने कहाँ बना दी, इधर बना दी, ये बना दिया, हाइड्रोजन को यहाँ जोड़ दिया। एक और बना सकते हैं कैसा, C H three C C H three, free radical इधर, और ये आपका बन जाएगा सी एच थ्री, ठीक है। तो अब बताओ कौन सा ज्यादा स्टेबल होगा। अब अगर मुझे ब्रोमीन की रिएक्शन करानी है तो कौन सी स्टेबिलिटी होगी, ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा कि ये वाला स्टेबल होगा, ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा कि ये वाला स्टेबल होगा, जल्दी बोलो कौन सा है। ये प्राइमरी है, ये कौन सा है, टर्शरी है, तो कौन सा ज्यादा स्टेबल होगा। सिंपल सी बात है यार, कौन सा ही एडिशन कराओगे बताओ। यहाँ पर आपकी जो रिएक्शन होगी, देखो कम हाइड्रोजन कहाँ दिख रहे हैं, ये वाले पे जोड़ रहे हैं, कम हाइड्रोजन जहाँ पे है वहाँ पे कौन जाएगा, अपना हाइड्रोजन जाएगा। तो बस यहाँ पर ये कौन सा हो जाएगा, major product, C H three C C H three और ये सी एच टू, ये बी आर, ऐसे जहाँ ज्यादा हाइड्रोजन वहाँ बी आर जुड़ जाएगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि उसको जरूरत है, ठीक। और यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, देखो ये बन जाएगा C H three C H C H three और ये आपका सी एच थ्री, ठीक है। यहाँ बी आर एक, एक बी आर इधर, ये वाला बी आर, समझ गए, ठीक है। कौन सा प्रोडक्ट, वो वाला पहला बन जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, आपने कराया है एच बी आर की रिएक्शन, यहाँ पे कराई है आपने एच बी आर की रिएक्शन, समझ में आ गया। तो कुछ यूँ होगा आपका, ठीक है, क्लियर है ना। तो बस आपको क्या करना है, ऐसे ही करना है। अब आपको याद क्या रखना है, सिर्फ इतना पार्ट याद रखना है, इतना पार्ट। मार्कोनिकॉफ रूल में उल्टा होता है एंटी मार्कोनिकॉफ से, ठीक है। एंटी मार्कोनिकॉफ में हाइड्रोजन कहाँ पे ऐड होता है, जहाँ पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम होंगे, और मार्कोनिकॉफ में वहाँ ऐड होता है जहाँ पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा होंगे। बस इतना ही को याद रखना है। अब इससे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस हैं, मतलब कुछ और रिएक्शंस हैं, उनको देख लेते हैं, जैसे मार्कोनिकॉफ से था तो उसके पे चलते हैं। देखो अब है आपका हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, एक था मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, अब ये है हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। यहाँ पे क्या होगा, पहले हाइड्रोबोरेशन मतलब कि हाइड्रोजन और बोरिन, ब्रोमीन को जोड़ना है, बोरॉन को जोड़ना है, और उसके बाद आपको क्या करना है, ऑक्सीडेशन कर देना है उसका। इजी है यार। देखो यहाँ पे क्या बनेगा, अगर मैं बात कर रहा हूँ फिर से C H three single bond C, यहाँ पर सी एच और डबल बॉन्ड ले लेते हैं, यहाँ पे क्या करता हूँ फिर से सी एच थ्री ले लेते हैं, सी एच थ्री डबल, ठीक है, और बन गया। चलो छोड़ो इसको, इतना ही करते हैं, ठीक है, समझते हैं थोड़ा कैसे करेंगे इसको बताओ। यहाँ पर देखो दो टाइप से होती है, रिएजेंट का नाम लिखना है, रिएजेंट का नाम लिख लो सबसे पहले तो रीएजेंट, बिना इसके ऑर्गेनिक बेफालतू की है, ठीक है। तो किसकी प्रेजेंस में होता है, बी टू एच सिक्स, मतलब कि जो आपका बोरोन हाइड्रेट होता है, मतलब ऐसा बोरॉन बी एच थ्री होता है, ये डायमर के फॉर्म में प्रेजेंट होता है, ठीक है। वैसे ये डेफिशिएंट होता है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन तो होते हैं नहीं इसके पास, ठीक है। तो ये डायमर के फॉर्म में, अ, क्या करता है, यहाँ पे एग्जिस्ट करता है। फिर ये पहली चीज हो गई। अब ऑक्सीडेशन कैसे कराओगे? ऑक्सीडेशन कराते हैं हम एच टू ओ टू की प्रेजेंस में, या फिर एन ए ओ एच लिखा होता है वहां पर, ठीक है। तो ऐसे प्रेजेंस में होता है, ठीक है, समझ में आ गया। अब क्या करना है आपको, आपको बी एच थ्री का एडिशन कराना है, या फिर आपको ये भी लिखा हो सकता है, एक चीज और इंपॉर्टेंट, यहां पर टी एच एफ भी लिखा होता है, टी एच एफ टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन, टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन कैसे दिखता है वो मैं आपको अभी दिखा दूंगा। आपको कुछ नहीं करना है, H और बी एच टू की एडिशन करानी है। इसको मैं बोल सकता हूं बी एच थ्री है, है ना, बी एच थ्री, क्लियर है। एडिशन कराओ, कैसा बनेगा देखो, एंटी मार्कोनिकॉफ के रूल से हिसाब से करा दो। यहां पर C H three, negative part कौन सा है आपका, यहां पे नेगेटिव पार्ट कौन है, ब्रोमीन वाला। तो ब्रोमीन वाला कौन, ब्रोमीन कह रहा हूं, बोरॉन वाला। तो यहां पर क्या बनेगा, सी एच टू, ब्रोमोन को ब्रो डोरेमोन जैसा ब्रोमोन निकल रहा था, ब्रोमोन को जोड़ दो यहाँ पे बी एच टू, और यहां पर एक हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को देखो क्या मिल रहा है, जहां पे जा उसके दोस्त ही नहीं वहां पे आके बैठना पड़ रहा है। अब इसका कराएंगे हम ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन जैसे ही कराते हैं तो क्या आएगा आपका, ध्यान से देखो, यहां पे जैसे ही मैंने एच टू ओ टू की प्रेजेंस में करा दिया इसको ऑक्सीडेशन, पर ऑक्साइड है ये, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बन जाता है आपका C H three single C C H three, ठीक है। यहां पर बनता है आपका सी एच टू, इसकी जगह पे आके डायरेक्ट जुड़ जाएगा ओ एच और यहाँ पे एक एच। तो जब से देखो अभी तक क्या हो रहा है, वाटर का ही एडिशन हो रहा है, लेकिन यहां पर इस बार क्या हो रहा है, रूल फॉलो कौन सा कर रहा है आपका, मार्कोवनिकोव रूल के आगे लगा दो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, मतलब एंटी मार्कोनिकॉफ रूल क्या कर रहा है, ये फॉलो कर रहा है। एंटी मार है ये, एंटी मार। हम लोगों को जब पढ़ाया जाता था तो हमारे टीचर कहते थे कि ये एंटी मार है, ये मार है, ये एंटी मार है, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, वाटर का एडिशन हो रहा है एंटी मार की तरफ से, ठीक है। अब टेट्राहाइड्रोफ्यूरन कैसे दिखता है आपको ये देख लो। टेट्राहाइड्रो, टेट्राहाइड्रो मतलब कि सारे के सारे बॉन्ड तोड़ दो, ये होता है आपका फ्यूरेन, ठीक है। जब अगर आप यहां से सारे बॉन्ड तोड़ दोगे तो इसको बोलते हैं टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन, ठीक है। अब इसका जब एडिशन करा देते हैं अपन ब्रोमो, ब्रो, ब्रोमोन कह रहा हूं, बोरॉन के साथ ऐसा, ठीक है, आपका ये हो गया नेगेटिव, ये हो गया, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ठीक है। इसको बोलते हैं टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन, किसके साथ आपका बी टू एस सिक्स के साथ। तो जब भी आपको ये सारे के सारे रिएजेंट दिख जाएं, आपको कुछ नहीं करना, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल ही कराना है, लेकिन उसमें एडिशन ऑफ वाटर करोगे आप, एडिशन ऑफ वाटर करोगे किसकी मदद से, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के साथ से। समझ में आ गया, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें भी सेम चीज हो रही है, एडिशन ऑफ वाटर, ठीक है, इसमें नेगेटिव पॉजिटिव पार्ट पता ही, ठीक है, addition of water by antimar, by antimar, समझ गए? इजी है ना? इजी है ना? बहुत इजी है, बोल के जाना चाहिए आपको तो, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना, इस इतने पार्ट को वो क्या करता है, रिड्यूस कर देता है, इतने पार्ट को कौन, ये ऑक्सीडाइज कर देता है। एक में हो रहा था रिडक्शन NaBH4 मर्क्यूरिक था जब ये, लेकिन यहाँ पे बोरॉन है, ठीक है आपका, तो यहाँ पे क्या बनता है, इसमें ऑक्सीडेशन कराना पड़ता है। क्लियर हो गया ना बच्चों? चलो इसको आगे लिखो, फिर कुछ क्वेश्चंस होंगे तो अपन आगे करेंगे। चलो अब आए ही हैं तो एक क्वेश्चन और देख के ही चले जाते हैं। ध्यान से देखो क्या होता है। अगर मैंने एक ऐसा रिएजेंट लिया, ठीक है, ऐसा रिएक्शन करा रहा हूं मैं, ये देखो एक ऐसा, ठीक है। अब यहां पर मेरी अल्कीन प्रेजेंट है कुछ यूं, ठीक है, यहां पे मेरी अल्कीन प्रेजेंट है और यहां पर आपका एक सी एच थ्री है ऐसा, ठीक है। अब इसकी रिएक्शन मैंने बोला आपसे कि चलो करा दो, किसकी प्रेजेंस में, आपका H two O two N A O H लिख दिया और मैंने यहां लिख दिया B H three T H F tetrahydrofuran, ठीक है। अब कराओ इसकी रिएक्शन, कैसे कराओगे, क्या करोगे, वाटर का एडिशन कराओगे यार, ठीक है। वाटर का एडिशन कहां कराओगे, किसकी मदद से, एंटीमार की मदद से। क्या यहां पर हाइड्रोजन है, नहीं है, तो क्या करेंगे, वही हाइड्रोजन ऐड करेंगे, ठीक है। तो कैसा बन जाएगा, देखो ऐसा बनेगा आपका, ये आपका जैसे का तैसा दिख रहा है। अब इसके पास कोई भी डबल बॉन्ड नहीं बचा, और नहीं बचा तो यही नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपके पास, यहाँ पे हाइड्रोजन का एडिशन हो गया, बाकी का यहाँ पर कम से कम एक हाइड्रोजन तो है, और अगर हाइड्रोजन है तो यहाँ OH लगा दो, ठीक है। ये होता है सिन एडिशन। क्या होता है ये, syn addition, syn addition. Syn addition मतलब कि अगर आपका एक हाइड्रोजन ऊपर जुड़ रहा है तो वहीं पे आपका क्या जुड़ेगा, आपका हाई OH भी वहीं जुड़ेगा, ठीक है। ऐसे में अगर आप चाहो तो बॉन्ड को कैसे शो कर सकते हो, डैश लाइन से और सॉलिड लाइन से, ठीक है। सॉलिड का मतलब क्या था, ऊपर है, ऐसा प्रेजेंट होता है, समझ में आ गया, ठीक है। तो जहां पर ऐड जिस साइड होगा, अगर मैं मान के चलूं दूसरा कोई एग्जांपल अगर लेना चाहूं तो ऐसा ले सकता हूं, सी एच थ्री है, सिंगल है, सी एच, यहां सी एच थ्री है, ये सिंगल है, C H double bond C H two है, ठीक है। बैलेंस है, बैलेंस है। अब इसकी अगर मैं रिएक्शन कराना चाहूं B H F, B H three और टी एच एफ, फिर से एन ए ओ एच और एच टू ओ टू के साथ, तो क्या होगा, फिर से एडिशन ऑफ वाटर कराओगे एंटीमार की मदद से। एंटीमार क्या कहता है कि भैया जहां पर हाइड्रोजन नहीं है हाइड्रोजन वहीं देंगे, ठीक है। तो देखो कितना बनेगा, एक दो तीन, यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे क्या होगा आपका ओ एच जुड़ेगा, तो यहाँ पे जोड़ देता हूं सी एच टू, ये ओ एच, सिंगल बॉन्ड बचा, यहाँ पर सी एच, यहाँ पर एक हाइड्रोजन। देखो क्या हुआ, दोनों सेम जोड़े, ऊपर ऊपर जोड़े, ठीक है। बाकी का लगा दो, बाकी में क्या चेंज आएगा, कुछ नहीं आएगा। तो C H, C H three whole twice लिख दूं, कोई दिक्कत तो नहीं होगी? अरे इसको मैंने डबल लिख दिया, क्या दिक्कत है? ठीक है, तो आपको ऐसा है बस याद क्या रखना है, ये सिन एडिशन है, ये क्या है आपका सिन एडिशन, इसको बोलते हैं सिन एडिशन। और अगर एक ऊपर एक नीचे होता तो एंटी एडिशन, जो मैंने आपको कराया हुआ है ऑलरेडी। क्लियर है, समझ में आ गया? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस को क्या करना है, अटेम्प्ट करने। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब बात आती है आपकी हेलोजिनेशन की। सबका सबसे फेवरेट टॉपिक होता है हेलोजिनेशन, एडिशन ऑफ हेलोजन कराना। ठीक है, अब यहां पर क्या होता है, अल्कीन है, अल्कीन सबको पता होगा ही होगी, अब तक तो रट गया होगा, डबल बॉन्ड होता है, पाई होता है उसके अंदर। ठीक है, तो C H two double bond C H two, इसको ले लो ऐसे। ठीक है, ब्रोमिनेशन करा लो, क्लोरिनेशन करा लो, कुछ भी करा लो, हेलोजिनेशन कराएंगे। ठीक है, प्लस हेलोजिनेशन कैसा होता है, एक्स बॉन्ड एक्स। अरे हेलोजन ऐसे ही दिखता है ना, एक्स से दिखाते हैं ना उसको हेलोजन, तो ये हो गया हेलोजन। ठीक है, अगर हेलोजन मॉलिक्यूलर फॉर्म में है तो एक्स एक्स टू होता। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, ऐसा दिखेगा। ठीक है, इन सब के पास क्या होता है, लोन पेयर, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ। ठीक है, अब ये जो ईन दिख रही है, ये जो ईन दिख रही है, ये भैया यहाँ पे खेल करेगी। ये जो अल्कीन है इसके ऊपर क्या करेगा, अटैक करेगा, इसके ऊपर अटैक करेगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसके पास जो पाई बॉन्ड है ना, ये चाहते हैं कि बॉन्डिंग हो, मुझे इलेक्ट्रॉन कराने हैं, ठीक है, मुझे रिएक्शन करनी है। जैसे ही इसके ऊपर बाइंडिंग कराएगा तो ये जो एक एक्स आएगा यहां पे आके एडिशन ऐड होगा, यहां पे आके एडिशन शो करेगा, और ये अपना इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, लेके आ रहा है, तो यहां पे क्या बन जाएगा, इसका बॉन्ड तोड़ के आ रहा है, मतलब ये बन गया आपका, देखो पॉजिटिव बन गया हेलोजन। हेलोजन क्या बन गया, पॉजिटिव बन गया। तो अब जब ये रिएक्शन होती है, फिर से एक रिंग का फॉर्मेशन होता है, कौन सा, C H two, single bond C H two. Sir single क्यों बचा? अरे पाई बॉन्ड ने खींच लिया ना उसको अपने साइड, ठीक है, तो सिंगल बचा, तो यहां पे बन गया एक हेलोजन और ये एक आपका बॉन्ड। ठीक है, ये क्या है, नेगेटिव चार्ज, ये क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो मैं यहां बोल सकता हूं कि क्या फॉर्मेशन हो रहा है, थ्री मेंबर्ड रिंग, तीन मेंबर्ड रिंग का फॉर्मेशन हुआ, रिंग फॉर्मेशन। और इसको मैं क्या बोल सकता हूं, हेलोनियम, हेलोनियम। ठीक है, समझ में आ गया। चलो अब यहां पर अब बात आती है कि जिस जो वो जिस हाइड्रोजन को, मतलब जो वो जिस हेलोजन को छोड़ के आया हुआ था, ये पॉजिटिव को, ठीक है, और किसी के भी ऊपर ऐसा चार्ज अगर रह रहा है तो यहां पर क्या होगा, अब वो रिएक्शन कराएगा। अब ये कहेगा कि मुझे भी बॉन्डिंग करनी है, मुझे भी बॉन्डिंग करनी है, तो ये वाला हेलोजन कहेगा मत आओ इधर, वो भगाएगा इसको, तो वो कहेगा कि हाँ इसको कुछ तो अच्छा मिल रहा है इसलिए भगा रहा है। ठीक है, तो ये क्या करता है ना, ये कहता है कि भैया एक काम करो, मैं तुम्हारी बात नहीं मानता हूं, मैं पीछे से आके अटैक करूंगा। अटैक क्या करता है वो, बैक साइड अटैक करता है।
बैक साइड क्या करेगा, अटैक करेगा। जैसे ही बैक साइड अटैक करेगा तो देखो ये रिंग जो है वो ओपन हो जाएगी। कैसा बनेगा, ये C H two, single C H two, ये तो आपका हेलोजन पहले से ही इसके पास था और एक हेलोजन और आ गया यहाँ पे। अब वो कह रहा है कि ले आके फंस गया ना, बन गया ना बॉन्ड, ठीक है, इसलिए कह रहा था मत आ भाई, ठीक है। तो देखो यहां पर एक तो इस साइड ऐड हुआ, एक उस साइड ऐड हुआ, इसको मैं क्या बोलूंगा, एंटी एडिशन, एंटी एडिशन। समझ में आ गया क्या हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले हेलोजन आया, अगर ये किसके प्रेजेंस में है, सी सी एल फोर सॉल्वेंट की प्रेजेंस में है, ठीक है, तब आप क्या बनेगा, ये रिंग का फॉर्मेशन करेगा, तीन मेंबर रिंग बनेगी बहुत प्यारी, ठीक है। जैसे ही ये रिंग बन जाएगी, अब ये हेलोजन कहेगा मैं तो अकेला रह गया, मुझे भी बॉन्डिंग करनी है, तो ये कहेगा कि मत आओ यार, तुम क्यों आना चाह रहे हो, तो ये कहेगा कि एक काम करता हूं मैं इसको बिना बताए आता हूं। ये पीछे से आके अटैक करेगा, पीछे से आके अटैक करेगा, तो देखो कौन सा एडिशन हो गया, वो एंटी एडिशन। और अब वो बोल रहा है कि यार क्यों आए तुम यार, फालतू आके फंस गए। अब इसको अगर आपको रिएक्शन को दिखाना है किसके अंदर, रिंग के अंदर, तो कैसे बताओगे। देखो अगर यहां पे एक आपको रिंग दे देता हूं मैं ऐसी, ये क्या बन गया, ठीक है, ऐसा ही रिंग ले लो, चलो ठीक है, तो ये ऐसा बना दे रहा हूं, ठीक है, ये रिंग बना दी अगर मैंने, क्लियर। तो अब अगर मैं इसकी रिएक्शन कर रहा हूं एक्स टू के साथ, एक्स टू आपका बी आर टू भी हो सकता है, आपका सी एल टू भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ये दोनों के दोनों हो सकते हैं। अब इसकी रिएक्शन कराऊं तो क्या बनेगा, देखो यहां पे आपको रिंग के अंदर कैसे दिखाना है, एक आप बताओगे ऐसा, तो ये तो बनेगा सिंगल बॉन्ड, एक को आप दिखा सकते हो ऐसे डैश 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 लाइन से, तो यहां पे बी आर जोड़ देना अगर ब्रोमीन है तो, ठीक है, और एक आप दिखा देना किससे, एकदम सॉलिड लाइन से ऐसा, ठीक है, ऐसे, तो ये हो गया आपका एक बी आर. तो इसका मतलब आप समझा पा रहे हो कि ये क्या हो रहा है, एंटी एडिशन। एक प्लेन ऑफ द पेपर है, मतलब ऊपर है, और एक नीचे है, ठीक है, ऐसे इसका मतलब होता है। क्लियर है? तो आप ऐसे दिखाना चाहो तो ऐसे दिखा सकते हो, वरना अंदर बाहर कर देना, एक को बी आर अंदर लगा देना, एक बी आर को बाहर लगा देना, ठीक है, तो भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, समझ में आ गया। लेकिन एक, एक यहां पे ट्विस्ट है, अगर ध्यान से सुनना, अगर यहां पर हेलोजन, हेलोजिनेशन, हेलोजिनेशन वो सी सी एल फोर के अंदर हो रहा है, इन सी सी एल फोर हो रहा है, तब तो ठीक है, तब ऐसे ही बनेगा रिएक्शन। लेकिन अगर हेलोजिनेशन किसी न्यूक्लियोफिलिक सॉल्वेंट के अंदर हो रही है, अब तो अब यहां पर कंडीशन थोड़ी अलग हो जाती है। देखो एग्जांपल की बात बताता हूं, अगर मान के चलो ये है आपका C H two double bond C H two, ठीक है, अब मैं करा रहा हूं यहां पे मान लो क्लोरिनेशन, क्लोरिनेशन, ब्रोमिनेशन, हेलोजिनेशन कुछ भी करा लो, ठीक है, ब्रोमिनेशन भी करा सकते हो। और यहां पे मैंने सॉल्वेंट ले लिया एच टू ओ, तो यहां पर कहानी थोड़ी बदल जाती है, यहां पर कहानी थोड़ी बदल जाती है। क्यों? क्योंकि ये आपस में ही रिएक्शन कर लेते हैं। ये क्या करते हैं, आपस में ही रिएक्शन कर लेते हैं और क्या बना लेते हैं, H O C L, H O C L बना लेते हैं भाई। ये हाइपोहेलस एसिड, क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं हाइपोहेलस एसिड। और हाइपोहेलस में कहानी पूरी की पूरी चेंज हो गई, पूरी चेंज हो गई। ध्यान से देखो, हाइपोहेलस में अगर मैं इसको ऐसे बनाऊं, H ऑक्सीजन और यहां पर Cl जुड़ा हुआ है, तो आप मुझे ही बता दो कौन सा नेगेटिव है, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव की क्लोरीन? सर ऑक्सीजन, ठीक है। तो यहां पर ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज, ये तो हो गया पॉजिटिव चार्ज, लगा दो एंटी मार, लगा दो एंटी मार, ठीक है। तो देखो क्या बन जाएगा यहाँ पे, आपको कुछ नहीं करना, फिर एडिशन करा दो। ये तो सिमेट्रिकल अल्कीन है, सिमेट्रिकल अल्कीन में क्या कराओगे, सी एच टू, यहां पर एक, यहां पर सी एच टू, क्या कराना है, एक साइड आपको लगा देना है आपका ओ एच और एक साइड लगा देना है सी एल, खत्म आंसर, ठीक है। तब आपकी ऐसी रिएक्शंस होगी, एक साइड एच एक साइड ओ एच। अब सुनो एक चीज और, यहां पर भी तीन मेंबर रिंग का फॉर्मेशन होता है। पहले रिएक्शन कौन करता है, Cl करता है, ठीक है। तो अगर चाहो तो वो भी करके देख लो। देखो ऐसा बनेगा, यहां पर C H two double bond C H two, अगर चाहो तो कर लो। यहां पे क्या आएगा, Cl प्लस आएगा, Cl प्लस आएगा, रिंग का फॉर्मेशन करेगा, C H two single C L, यहां सी एच टू और ये Cl, हो गया रिंग का फॉर्मेशन। अब वाटर क्या करता है, बहुत खराब काम है वाटर का। वाटर कहता है कि इस रिंग को ओपन करो, मैं नहीं मानता। रिंग को ओपन करेगा, इसके ऊपर आके अटैक करेगा, तो यहां जुड़ जाएगा सी एच टू ओ एच और बस आपका ये जुड़ गया आपके पास C H two C L, खत्म। याद रखना एक बार, हाइपोहेलस हो जाता है अगर आपने वाटर ले लिया तो, ठीक है। अगर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, सी सी एल फोर है, तो क्या दिक्कत है, ठीक है। तो इसके केस में ऐसा हो जाता है, क्लियर है। बहुत बार ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इसको ध्यान रखना, ठीक है। चलो ठीक है, आगे चलते हैं। तो इस वीडियो में अपन इतना ही पढ़ने वाले हैं अल्कीन के बारे में, ठीक है। यहाँ पर आपकी जो प्रिपरेशन है सारी की सारी जो मैंने आपको वो करा दी है, नोट्स को ध्यान से याद रखिएगा, क्योंकि आगे जो मैं आपको चैप्टर का आगे बढ़ते जाएंगे अपन और चीज़ें करते जाएंगे, तो उसमें ये नोट्स जो हैं वो आपके ज़रूर लगेंगे, ठीक है। ये बात याद रखो, फिर से बोल रहा हूँ, ज़रूर लगेंगे, ठीक है। तो नोट्स का प्रिपरेशन अच्छे से जैसे बनाना चाहो वैसे बनाओ। कई लोग हाईलाइट कर करके बनाते हैं, कई लोग अलग पेन से बनाते हैं। आप अगर सिंपल से बनाना चाहो और समझ में आते हैं ऐसी राइटिंग से और आपको समझ में आते हैं बेसिकली, तो वैसे बनाओ, ठीक है। थैंक यू सो मच, आप सभी मेरे साथ जुड़े। अब मैं मिलूंगा आपसे आने वाले वीडियो में, और मैं मिलूंगा वहाँ LearnoHub फ्री पर बेस्ट जहाँ। Thank you so much, bye bye, ख्याल रखिए।